हेलो दोस्तों कैसे हैं आई हो बहुत अच्छे होंगे तो विंटर्स का सेजन है दोस्तों तो आपके गार्डन में भी फ्लावरिंग जो है विंटर्स के खिलने स्टार्ट हो गए है तो मैं आपने गार्डन में जो भी फ्लार खिलते हैं वहले में आपके साथ शियर कर दियू यह मेरा देसी वाला मेरी गोल्ड प्लांट है जो मैंने सीड से ग्रो किया था और इसके उपर अंगिनत कली और अंगिनत फिलावर है बहुत हेवी ब्लूमिंग होई है अगर आपके पास भी सीड रहते हैं तो आप उन्हें मत्वी किएगा तो उसे ग्रो कर सकते हैं जिससे हम यह प्लांट के पिंचिंग थी वो भी मैं वीडियो आपके साथ शियर कर चुकी हूँ और इसके उपर जब एफट्स का अटैक होता है तो आपने कौन सी सप्रे करने है उसके बार पहले एक वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर कर देख सकते हैं तो अगर आपके प्लांट के बहुत अच्छी बात है नीम ओयल में आप शेंपो को मिक्स कर दीजिएगा या फिर थोड़ा सा जो है बेकिंग सोडा मिक्स करके आप अपने प्लांट के अंदर सप्रे कर सकते हैं तो यह मैं अपने प्लांट के अंदर जो सप्रे है 15-20 दिन के बाद करती रहती हूं बट इफेट से लगना एक कॉमन सी बात होती है गुल्दादी के उपर तो बहुत सारे एफेट बलैक वाली लगते हैं बलैक मैर चोटे-चोटे होते हैं बट आप अपने प्लांट को चेक करते हैं जब भी आपके प्लाट को इफेटस की प्राब्लम आपको दीखे तो अगर गेर जाते हैं अगर नहीं है तो simple hand wash लीजिएगा या फिर surf लीजिएगा कोई भी हम अपने घर में होता ही है अकसर तो उन चीजों को आप पानी में घोल दीजिएगा तो फिर भी आप सपरे कर सकते हैं इससे हमारे efforts की problem solve हो जाती है तो चेली दोस्तों आज मैं गल्दोदी के उपर अकसर हमारे ये प्लांट है पर्मानेंट है और बहुत heavy flowering होती है अकसर हम कुछ गल्दियां कर जाते हैं इस प्लांट के अंदर वो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी पहले तो मैं एक पिंचिंग की बात क Mart हो जाएं तो यह आप पिंचिंक मत करेएंगा यह कंब देखे मेरे plant के अंदर कल्यां बनी स्टार्ट हो गई है अगर बड़ी संटिय्ट मेहां होते हुए थोड़ी पींचिंग करेंगे कि जिन प्लांट के ऊपर कल्यां नहीं बन रही है तो एमको पिंचिंग कर मिलेगा यह नहीं करना है आपको तो अब की गई पिंचिंग आपके प्लांट को नुकसान कर सकती है तो जैसे ही कलियां बनती है जितनी भी बनी है उसको यह आप अपने होमेड फटिलाइजर वगरा देती रहिएगा तो उससे हमारी फ्लावडिंग जो हैवी होगी सेकिंड लावंया वो आप ज़्यादा पानी नहीं दीजिएगा अगर आपने ओबर्वाट्रिंग कर दी तो आपके प्लांट के बनी यह चैज माई हो 흡़ हो जाएगा प्लांट के अंदर जो है हैवी फ्लावरिंग तो होगी तो आपका प्लाट भी हेल्दी रहेगा तो तीसरा टिप्स मैं शेयर कर लेती हूँ आप होममेड फटिलाइजर दे सकते हैं जैसे मस्टरड केक का दे सकते हैं मैंने आपके साथ पहले वीडियो शेयर किया है आज मैं जो दे रह राक आपको मिल जाती है उससे बैटर चीज नहीं है इस कंडिशन ने जब कलिया किल जाती है तो आप वो डैश को लीजिएगा या फिर लकडी का कोईला होता है जला हुआ जो लकडी जलाने के बाद राक मिलती है उसका आप पानी में गोल करके अपने प्लांट के अंदर केल्चियम के मादरा बहुत सारी होती है आपके प्लांट को जो है कलिया केलने में हैल्प मिलेगी जैसे ही कलिया किलती है तो उससे हमारे प्लांट के अंदर इस इंजीजों का अगर मस्टर्ड केक हो गया या फिर अभी यह मैं वूड एश का ही दे रही हूं पहले मैं शेय अगर दस रिजल्ट मिलता है तो आप एक महीने के अंदर एक या दो बार दे सकते हैं यह होममेट चीजों का मस्टर्ड केक हो गया बनाना पील जो गया इन चीजों का फटिलाइसर बना करके दे सकते हैं वो डश का तो आप अपने प्लांट के उपर सप्रे भी कर सकते हैं इससे भी हमारे प्लांट के अंदर जितने भी एफिर्स लगते हैं उसमें बहुत सारी हमें हेल्प मिलेगी तो एफिर्स अपने आप गिरने स्टार्ट हो जाएंगे तो यह मैं दे रही हूं दखा रही हूं अपने जो गार्डन के अंदर कुछ मेरे प्लांट के अंदर अगर प्लाट लेने हैं अभी आपको नरसरी में इसके मिल जाएंगे तो यह मेरा बटन गल्दवधी है जो छोटा साइज रहता है वो वले है, तो काफी मेरे कलर हैं अब ही खिलेंगे अभी यहालो कलर हैं Darren और है तो यह तीन और हो यह मरून कलर है, mustard cake, mustard cake जो है आप अपने plant के अंदर दे सकते है, banana peel's है, banana peel's का भी fertilizer आप बना करके दे सकते हैं जिजों को सो करिए गाउवरनाइट तो 24 गंटे के बाद भी आप दे सकते हैं, इसके अंदर जो है पानी की ratio 110 की रखिएगा एक मग जो है इस fertilizer पर लावरिंग चाहला और टैन्ट पाने शोब के अपके हैं एक नरा हैं खरके दिये वांद यहादा है काफी दिनों तक खिले रहेंगे आपका प्लावरिंग भी हैल्दी बना रहें गा और प्लांट भी हेल्दी रहेंगे अगर आपके प्लांट के अंदर एफिट्स लग रहे हैं ब्लैक कलर के चोटे-चोटे से होते हैं तो आप उन चीजों का जो मैंने सप्रे बताया है करिएगा इससे हमारे प्लांट के अंदर ये सॉल्व हो जाएगी प्रॉब्लम तो ये मेरा वीडियो था आज आपके लिए मुझे लगता है हेल्फूर रहा होगा तो वीडियो को जादा जादा शेयर करिएगा लाइक करिएगा जैने में पहली वारे हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और ये पॉइंट्स अगर आप फोलो करते हैं तो आपके प्लांट के अंदर बहुत सारी फ्लावरिंग होगी तो मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ नई वीडियो के साथ तील दन टेक किया बाई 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 अपने अपनों का धियान रखिए थैंक यू सो मच थैंक्स वर वाचिंग अवर नाइस टेक के बाई बाई